हेलो फ्रेंड्स, हमारा पिछला वीडियो टॉप फाइव कोर्स का जो आप सभी ने देखा, ये उस वीडियो का सेकंड पार्ट है। इस वीडियो में हम digital marketing, Python and C C N A course के बारे में बताने वाले हैं। हमसे कमेंट में ccna कोर्स के बारे में पूछा गया था, तो आज हम ccna के अलावा digital marketing and Python course के बारे में भी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं। अगर आपको फाइनेंशियल अकाउंटिंग और ड्राइंग एंड स्केचिंग कोर्स के बारे में भी जानना है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। ये जो कोर्स हैं ये एडिशनल कोर्स हैं जो आपके रिज्यूम को और इम्प्रूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम digital marketing कोर्स के बारे में जानते हैं। आपको ये तो पता ही होगा कि digital marketing क्या होता है। अगर नहीं पता तो हमारा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। digital marketing का कोर्स करके आप एक प्रोफेशनल डिजिटल मार्केटर बन सकते हैं। आप किसी भी स्ट्रीम से हो ये कोर्स कर सकते हो। इस कोर्स में आपको क्या-क्या सीखने को मिलेगा, आइए देखते हैं। इस कोर्स में आप वेबसाइट, ब्लॉगिंग, एसईओ, वीडियो के थ्रू मार्केटिंग कैसे करें, गूगल के थ्रू मार्केटिंग कैसे होती है, ये सब सिखाया जाएगा। तो आप ही सोचें, इस कोर्स को करने के साथ-साथ आप और भी बहुत कुछ सीखने वाले हैं। digital marketing का कोर्स करके आप कौन-कौन से पोस्ट पर जॉब कर सकते हैं वो भी देख लेते हैं। फर्स्ट है digital marketing manager, सेकंड है content marketing manager, social media marketing specialist, search engine marketer और भी बहुत सी फील्ड मिल जाएंगी जहां आप जॉब कर सकते हैं। जिनको वेब डिज़ाइनर और ऐप डिज़ाइनर की नॉलेज है उनके लिए काफ़ी Opportunities हैं। इस कोर्स को करके आप खुद का भी एक अच्छा खासा बिजनेस खड़ा कर सकते हो, क्योंकि आपको online मार्केटिंग कैसे होती है इसकी पूरी नॉलेज होगी। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं जो है python कोर्स का। python एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। यह सी प्लस प्लस और जावा की तरह ही प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, लेकिन ये बाकी लैंग्वेज के मुकाबले बहुत आसान लैंग्वेज है। python लैंग्वेज के शक्तिशाली होने की वजह से बहुत सी बड़ी कंपनियां इसका यूज़ कर रही हैं, जैसे यूट्यूब, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजॉन, यहाँ तक कि नासा में भी python का यूज़ होता है। इस लैंग्वेज को सीखकर आप web application, game development, app development, website creation, computer graphics, बाकी बहुत कुछ क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन बस आपकी क्रिएटिविटी आप पर डिपेंड करती है। इसमें आपको क्या-क्या सीखने को मिलेगा वो भी देख लेते हैं। इसमें आपको conditional statement, looping, control statement, functions, modules, input output, exception handling और भी बहुत कुछ आप सीख पाएंगे। अगर आप साइंस स्ट्रीम से या सीएस स्ट्रीम से हैं तो आपको इनके बारे में नॉलेज होगी। अगर आपको नॉलेज नहीं भी है तो घबराने की बात नहीं है। अगर आपके अंदर सीखने की चाह है तो आप ज़रूर सीख पाएंगे।
आपके मन में ये विचार आया होगा कि वाकई इन कोर्स को करने से कोई फ़ायदा होगा, क्या इसे करने से एक अच्छी जॉब मिल जाएगी? तो पहली बात तो ये है कि ये कोर्स एडिशनल है आपकी स्किल्स को डेवलप करने के लिए। python लैंग्वेज सीखकर आप एक अच्छे डेवलपर बन सकते हैं। लास्ट कोर्स है हमारा ccna का। दोस्तों, अगर आपका इंटरेस्ट कंप्यूटर या IT field में है तो ccna कोर्स करना आपके कैरियर के लिए प्रॉफिटेबल होगा। ये नेटवर्क से जुड़ा कोर्स होता है। इसमें आपको नेटवर्क से संबंधित सब्जेक्ट के बारे में पढ़ाया जाएगा। यह एक सर्टिफाइड नेटवर्क एसोसिएट कोर्स है, जिसे अमेरिका की फेमस कंपनी सिस्को द्वारा शुरू किया गया था। आप किसी भी स्ट्रीम से हो, ये कोर्स कर सकते हैं। सिस्को ने नेटवर्किंग इंजीनियरिंग लेवल के अनुसार सर्टिफिकेट लेवल बना रखे हैं। अगर आप इस कोर्स को सीख लेते हैं तो आप डिफरेंट टाइप्स की आईटी जॉब करने योग्य बन सकते हैं, जैसे Cisco certified network associate, network administrator, network engineer, Cisco network engineer और भी बहुत से फील्ड में आप जॉब कर सकते हैं। ccna कोर्स में आपको क्या सीखने को मिलेगा, आइए देखते हैं। इसमें आपको आईपी डेटा नेटवर्क्स के बारे में पढ़ाया जाएगा, लेन स्विचिंग क्या होती है, आईपी एड्रेसिंग क्या होती है, आईपी राउटिंग क्या होता है, IP service, network security, trouble shooting, WAN technology, इन सब के बारे में आपको सीखने को मिलेगा। आप ही सोचिए कि इस कोर्स को करके आप कितनी नॉलेज गेन करने वाले हैं। इन कोर्स को कहाँ से करें, कौन से ऐप हैं जिनके थ्रू आप ये कोर्स सीख पाएंगे, तो उसके लिए हमारा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर इन कोर्स को लेकर आपके अंदर दिलचस्पी है तो आपको ज़रूर करना चाहिए। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपको अभी फ्री टाइम मिल रहा है, तो अगर कुछ एडिशनल सीख लिया जाए तो वो आपके काम ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि कोई भी एजुकेशन कभी वेस्ट नहीं जाती। टाइम आने पर आप अपने स्किल्स का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन पर क्लिक कर दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और आप हमारे चैनल पर जाकर पिछले वीडियो भी देख सकते हैं, जिनसे आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिलेगी। आप हमें Facebook page पर भी फॉलो कर सकते हैं, पेज के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और एक बार हमारी वेबसाइट पर ज़रूर विजिट करें, इसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो अपने लाइक्स और कमेंट के ज़रिए हमें ये बताएं कि हमारा ये वीडियो कैसा लगा। अगर कोई डाउट है या कोई कंफ्यूजन है तो वो भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। And finally thanks for watching.